हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं SANGEETA स्वागत करती हूँ। इस चैनल के इवनिंग क्लास में हम लोग झारखण्ड से रिलेटेड टॉपिक को कवर करते हैं, जिसमें कि आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम लोग झारखण्ड के आपदा प्रबंधन के संदर्भ में देखेंगे। तो चलिए क्लास को लेट न करते हुए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि ललमटिया कोयला खान दुर्घटना कब हुई थी। ये झारखण्ड के बारे में बात की जा रही है। तो ललमटिया कोयला खान दुर्घटना जिसमें कि 20 लोगों की मृत्यु हो गई थी, यह सन 2016 में घटित हुई थी। अगर आपसे पूछा जाए कि झारखण्ड में सबसे पहला जो कोयला खान हुआ था वो कब हुआ था, तो सबसे पहला कोयला खान की अगर बात की जाए तो यह 1975 में हुई थी। और ये कौन से जगह में हुई थी, तो ये चास नाला में हुई थी जो कि धनबाद में स्थित है। इसमें आपका 372 लोगों की मृत्यु हो गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि हुरिला डी कोयला खान दुर्घटना कब हुई थी। तो हुरिला डी कोयला खान दुर्घटना सन 1983 में हुई थी, जिसमें कि 19 लोगों की मृत्यु हो गई थी। उसके बाद अगर बात की जाए तो 1995 में गजाली टाड़ में 64 लोगों की मृत्यु हुई थी। 2001 में बागडीह में 29 लोगों की मृत्यु हुई थी। 2006 में भाटडीह में 50 लोगों की मृत्यु हुई थी। उसके बाद भारत के सबसे प्रसिद्ध कोयला खान झरिया कोयला फील्ड में, जो कि 9 जिले के अंतर्गत आता है, वो सन 1880 के दशक में आग लगी हुई है, जिससे कि आसपास का जो वार्य, जो अभी पर्यावरण है वो प्रदूषित हो रहा है। वो आग जो है वो अभी भी वर्तमान में लगी हुई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झरिया कोल फील्ड में डैश के दशक में आग लगी हुई है। तो जैसा कि मैंने अभी आप लोगों को बताया 1880 के दशक से जो वो आग है वो अभी भी लगी हुई है। और वो कितने जिलों में फैली हुई है, तो 9 जिलों में फैली हुई है। 1890 के दशक से आग लगी हुई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य के कितने जिले तड़ित यानी कि लाइटनिंग से प्रभावित हैं। जो वर्षा में लाइटनिंग तड़ित होती है उससे झारखण्ड के कितने जिले प्रभावित हैं, तो आप गेस कीजिए इसके कितने जिले प्रभावित हैं। तो 9 जिले जो है इस आपदा से ग्रसित, बहुत ही अधिक ज़्यादा ग्रसित है, जिसमें अगर बात की जाए तो सबसे पहला आता है पलामू, चतरा, लातेहार, कोडरमा, रांची, गिरिडीह। और इससे अगर बात की जाए तो 2015 में लाइटनिंग से 54 लोगों की मृत्यु हुई थी, जिसमें और 76 जो लोग थे वे घायल हो गए थे। इसके साथ ही 32 जो पशु है, जानवरों की भी मृत्यु लाइटनिंग के कारण हुई थी। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग देखते हैं राज्य के किस जिलों में जंगलों में आग लगने की जो समस्या है वो नहीं है? तो झारखंड के अगर राज्य में जंगलों के आग लगने की बात की जाए तो रांची में ये समस्या नहीं हमें देखने को मिलती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झारखंड में डैश वनों की अधिकता के कारण भी जंगलों में आग लगती है। आप बताइए कि वो ऑप्शन क्या हो सकते हैं? तो वो कौन सा वन है? शुष्क पतझड़ के वन है। झारखंड में शुष्क पतझड़ के वन की अधिकता पाई जाती है, जिसके कारण गर्मी के दिनों में आग लगने की जो समस्या है वो एक आपदा का रूप ग्रहण कर लेती है। झारखंड में आग लगने की समस्या का एक प्रमुख कारण महुआ तथा साल के बीच का संग्रहण है, जिसे कि मुख्य रूप से मार्च और अप्रैल महीने में यह घटना घटित होती है। पर्यटन के कारण भी आग लगने की समस्या उत्पन्न होती है, क्योंकि अगर बात की जाए तो उत्तर पश्चिम तथा दक्षिणी जो भाग है जिसमें कि नौ जिले आते हैं, इन जिलों में आग लगने की जो समस्या है बहुत अधिक देखने को मिलती है। अगर हम इन जिलों के बारे में बात करें तो इसमें गढ़वा, पलामू, चतरा, लातेहार, हजारीबाग, पूर्वी एवं पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा तथा गुमला शामिल हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य में जंगलों में आग लगने की प्रमुख समस्या किस पेड़ के बीज संग्रहण से होती है? तो जैसा कि आप लोग को अभी बताया गया, महुआ तथा साल के बीज का संग्रहण करने के लिए, क्योंकि बीज जो होते हैं वो अपने आप पेड़ों से नीचे गिरते हैं, तो उन्हें चुनने के लिए पेड़ के नीचे की जो ज़मीन है उन्हें जलाकर साफ किया जाता है। तो कभी-कभी क्या होता है, ये जो आग है ये दूर तक फैल जाती है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी आग का कण कहीं भी शेष रह जाता है तो इतनी तेज़ उस समय लू चलती है कि वो आग को बहुत बड़े रूप में उत्पन्न कर देती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। राज्य के लगभग कितने जिले प्रतिवर्ष बाढ़ से प्रभावित होते हैं? झारखंड में जो है सिर्फ एक जो आपदा है वो आपको देखने को नहीं मिलेगी, नहीं तो प्राय ऐसी आपदाएं हैं जो कि झारखंड में घटित होती हैं। वो एक आपदा क्या है मैं उसके बारे में भी आप लोगों को बताऊंगी। तो कितने ज़िले प्रतिवर्ष बाढ़ से प्रभावित हैं? तो टोटल ग्यारह ज़िले जो हैं वो बाढ़ से प्रभावित होते हैं, जिसमें कि आपका गोड्डा, साहेबगंज, दुमका और पाकुड़ सर्वाधिक प्रभावित होता है। और अन्य जिलों की बात की जाए तो देवघर, धनबाद, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, गुमला और हजारीबाग शामिल है। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग देखते हैं कि सन डैश में राज्य के सभी 24 जिले सूखा प्रभावित है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि झारखंड में टोटल कितने ज़िले हैं, तो 24 ज़िले हैं। तो किस वर्ष जो है वो पूरी तरह से सूखाग्रस्त घोषित कर दिया गया था?
तो सन 2010 में झारखंड के टोटल जितने 24 जिले थे उन्हें सूखा घोषित कर दिया गया था और राज्य का कुल खाद्यान्न का उत्पादन घटकर आधा हो गया था। और वर्ष 2010 में राज्य में, झारखंड राज्य में 47 परसेंट से भी कम वर्षा हुई थी, जिसके कारण 10 लाख हेक्टेयर भूमि पर धान की खेती नहीं हो पाई थी। और अगर सर्वाधिक सूखा ग्रसित जिले की बात की जाए तो वो पलामू जिला आता है, जहां पिछले 22 वर्षों से वर्षा की जो मात्रा है गिरावट की ओर देखी जा रही है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झारखंड का सबसे सूखा प्रभावित जिला कौन सा है? तो सबसे सूखे प्रभावित जिले कौन से हैं? वह है पलामू। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। देश में कितने सेंटीमीटर से कम वर्षा होने पर क्षेत्र को सूखाग्रस्त कहा जाता है? अगर किसी भी जगह पे 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है तो उसे क्या कहा जाता है? सूखाग्रस्त बोला जाता है। 50 जो 50 सेंटीमीटर से वो गंभीर सूखा के अंतर्गत आएगा और 75 परसेंट से अगर कम आती है तो वो, वो कम वर्षा वाला क्षेत्र या सूखाग्रस्त क्षेत्र जो है वो घोषित किया जाता है, जो कि गंभीर आपदा का रूप ग्रहण कर लेता है। और अगर इस समस्या के बारे में बात की जाए तो ये झारखंड के उत्तरी पश्चिमी भाग की ये मुख्य समस्या के रूप में उत्पन्न होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार किसी क्षेत्र में सामान्य से कितनी प्रतिशत कम वर्षा होने पर गंभीर सूखा कहा जाता है? इसके पहले क्वेश्चन में पूछा गया था कि सूखाग्रस्त क्षेत्र कौन सा है, तो वो 75 परसेंट से कम होगा। और अगर गंभीर सूखा के बारे में बात की जाए तो वो 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले जो क्षेत्र होते हैं वो गंभीर सूखा कहलाते हैं। और ये जो होता है ये आपको देखने के लिए बहुत ही गंभीर सूखा होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग कहाँ स्थित है? तो भारतीय मौसम विज्ञान विभाग जो है वह आपका नई दिल्ली में स्थित है। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। झारखंड किस आपदा से अभी तक प्रभावित नहीं हुआ है? जैसा मैंने आपको बताया था कि झारखंड में एक आपदा है जो अभी तक घटित नहीं होती है, तो वो आपदा कौन सी है? तो वो आपदा आपकी हो जाती है जो नाभिकीय विखंडन है, क्योंकि यह एक मनुष्य जनित आपदा है। जैसे आपका बाढ़ हो गया, लाइटनिंग हो गया, ये सब प्राकृतिक आपदा है, लेकिन नाभिकीय विखंडन एक मनुष्य जनित आपदा है। आपसे ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मनुष्य जनित आपदा कौन सी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नाभिकीय विखंडन।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का लगभग कितना प्रतिशत कृषि योग्य क्षेत्र सूखा संभावित क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो इसके राइट आंसर हो जाएगा 68 परसेंट जो क्षेत्र है वो सूखा प्रभावित क्षेत्र के अंतर्गत आता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भारत में लगभग डैश प्रतिशत भूभाग प्रतिवर्ष बाढ़ से प्रभावित होता है। तो कितना प्रतिशत बाढ़ से प्रभावित होता है? वो है आपका 12 प्रतिशत प्रभावित होता है बाढ़ से। आपसे ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आकस्मिक बाढ़ की समस्या कहाँ उत्पन्न होती है? तो रांची और जमशेदपुर जैसे नगरीय क्षेत्रों में नाले के बंद हो जाने के कारण एवं अनियोजित जो नगरीकरण की व्यवस्था है उसके कारण भी आकस्मिक बाढ़ की समस्या उत्पन्न होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का लगभग कितना प्रतिशत भूभाग सामान्य से लेकर अधिक तीव्रता वाले भूकंप संभावित क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो जैसा कि हम सभी को पता है कि जो भूकंप केंद्र की बात की जाए तो इसे दो तीन केंद्रों में बांटा गया है, जोन टू, थ्री और फोर। तो इसमें भारत में बोल रहा है कि कितनी प्रतिशत भूभाग सामान्य से लेकर अधिक तीव्रता वाले भूकंप संभावित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तो भारत का कम लगभग 55.6 परसेंट जो हिस्सा है वो सामान्य से लेकर गंभीर भूकंप केंद्रों के अंतर्गत आता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन पारिस्थितिकीय असंतुलन का प्रमुख कारण है? पारिस्थितिकीय असंतुलन मतलब इन्वायरमेंट जो डिसबैलेंस होता है उसका प्रमुख कारण क्या है? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा बाढ़, सूखा और युद्ध के कारण। ये तीनों जो समस्याएं जब हमारे देश में होती हैं तो इससे क्या होता है कि हमें बहुत तरह की आपदाएं जो हैं वो देखने को मिलती हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी मानव जनित आपदा का उदाहरण नहीं है? या यहाँ पे आपके चार ऑप्शन दे देंगे, जैसे आपका हो गया नाभिकीय विखंडन, उसके बाद बाढ़ हो गया, तड़ित हो गया, तो इस प्रकार से। तो सुनामी भी ऑप्शन में रह सकता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सुनामी, जो कि समुद्र के अंदर उत्पन्न हुए ज्वार भाटे के कारण आता है। वहाँ पे समुद्र के अंदर जब भूकंप होता है तो सुनामी का रूप लेता है। तो ये एक प्राकृतिक आपदा है, यह मनुष्य जनित आपदा नहीं है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा प्राकृतिक आपदा का उदाहरण नहीं है? प्राकृतिक आपदा का उदाहरण नहीं पूछ रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नाभिकीय विस्फोट जो है वो प्राकृतिक आपदा का उदाहरण नहीं है, क्योंकि ये एक मनुष्य जनित आपदा है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस फूल का संग्रह हाथियों के आक्रमण का एक प्रमुख कारण है? तो महुआ फूल का जो संग्रह होता है वो हाथियों के आक्रमण का एक प्रमुख कारण होता है, क्योंकि महुआ के फूल से जो एक मधुर स्वीट एक मीठा गंध निकलता है, जिसके कारण क्या होता है कि हाथी आकर्षित होते हैं, उसकी तरफ जाते हैं, तो इससे भी जो एक तरह की आपदा उत्पन्न हो जाती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन हाथियों के आक्रमण का प्रमुख कारण है? तो जनसंख्या वृद्धि, वनों की कटाई और नगरीकरण की जो समस्या है, जिसके कारण क्या होता है कि हाथी जो है वो जो एक शहरों की ओर या गांव की ओर रुख कर लेते हैं जंगलों के से, तो ये भी एक आपदा का प्रमुख उदाहरण है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्रति वर्ष हाथियों के आक्रमण से मरने वालों की औसत संख्या 300 है, जबकि झारखंड में कितनी है? तो भारत में 300 व्यक्ति हाथियों के आक्रमण से मरते हैं और झारखंड की बात की जाए तो 108 व्यक्ति जो है वो हाथियों के आक्रमण के कारण उनकी मृत्यु होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि राज्य के कितने जिले भूकंप जोन थ्री में स्थित हैं? तो जोन थ्री की बात की जाए तो 15 जिले जो हैं वो झारखंड के जोन थ्री में आते हैं। और फिर हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारत सरकार ने आपदा प्रबंधन अधिनियम कब लागू किया था? तो भारत सरकार के द्वारा आपदा प्रबंधन अधिनियम सन 2005 में लागू की गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है? जहाँ पे राष्ट्र की बात हो जा रही है तो कौन इसके अध्यक्ष होंगे? प्रधानमंत्री होंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन कब हुआ था? तो इसका गठन 2006 में हुआ था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की अध्यक्षता कौन करता है? राज्य के अंदर जो होता है उसका अध्यक्ष कौन होता है? तो इसके मुख्यमंत्री होगा। राष्ट्र के अंदर प्रधानमंत्री और राज्य के अंदर मुख्यमंत्री। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है? तो जिला के अंतर्गत आपका हो जाएगा मजिस्ट्रेट और उपायुक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन जो संस्थान है यह नई दिल्ली में स्थित है। I hope आपको आज की क्वेश्चंस की सीरीज़ आपको हेल्पफुल रही होंगी। अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लगी तो प्लीज़ आप अपने दोस्तों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल पर बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।